18 जुलाई को राष्टपती चुनाव के बाद अब कॉंग्रिस ने एंडिये की राष्टपती पद की उम्मिदवार द्रौपदी मुर्मो और अन्य के खिलाफ चुनाव आयोग में शिकाय दज कराई है करनाटक में कॉंग्रिस निताओं ने बीजेपी निताओं पर चुनाव आचार सनिता के उलंगन का आरोप लगाया है आपको बता दे कि करनाटक में कॉंग्रिस ने मंगलवार 19 जुलाई को बीजेपी पर 18 जुलाई की दिन राष्टपती चुनाव के दौरान कानून के प्रावधानों के उलंगन का आरूप लगाया है कॉंग्रिस की ओर से शिकायत NDA उम्मिदवाद रौपदी मुर्मू, CM बसवराज गुम्माई, BJP प्रदेश अध्यक्षन नालिन कुमार, पूर्व सीम, BS यदुरप्पा, सतीश रेड़ी और अन्य मंत्रियों के खिलाफ कराए गई है कॉंग्रिस ने चुनाव आचार सनहिता के उलंगन का आरोप लगाते हुए चुनाव आयोग में शिकायत दर्श कराई है कॉंग्रिस ने आरोप लगाया है कि करनाटक में 17 रोण BJP ने 17 और 18 जुलाई को मतदताओं को रिश्वत और अन्य प्रलोभन दे कर अपने पक्ष में वोट लेने की कोशिश की है करनाटक में कॉंग्रिस विधायक दल के नेता सिधारमया और प्रदेश कॉंग्रिस सत्यक्षी डीके शिवकुमार ने चुनाव बायोग में शिकायत दर्श करते हुए BJP पर आरोप लगाया है कि मतदान करने वाले विधायकों को एक फाइव स्टार होटल में लगजरी आवास उपलब्द कराए गया था चुनाव आचार सनिता के उलंगन मामले में सिधारमया और डीके शिवकुमार की तरफ से एंडिया की राश्वपती पद्कियू मिद्वार द्रापती मुर्मू, करनाटक के मुख्य मंत्री बसवराज बुम्माई, बीजेपी के प्रतेश अद्यक्षिन अलिन कुमार कतिल, बीजेपी के वरिष्ट नेता बियस यदुरप्प, विधान सभा में बीजेपी के चीफ होटल में रुकवाया गया, जहां विधायकों को आलिशान, कम्रे, भूजन, शराप और मनोरंजन की दूसी चीजें मुहया कराकर एंडिया की राश्वपती पत की उम्मीदवार दुरापती मुर्मू के पक्ष में वोट करने के लिए अनुचित प्रभाव डाला गया, जि के बाद 25 जुलाई को देश के नए महा महीम शपत गरहन करेंगे, लेकिन उससे पहले कॉंग्रिस भी बीजेपी के खिलाफ 80 चोटी की जोर लगाने में जुटी हुई है वीडियो डेस्क अमरुजाला डाट कॉम अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें अगर आप फेस्बुक पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें